हाँ देखो, ये बोरियां उठानी है तुमने। सारे दिन में तुमने पचास बोरियां उठानी हैं और मैं तुम्हें उस हिसाब से एक दिन का सौ रुपये दूंगा। गोदाम के अंदर ही सोने की जगह है, बिस्तर और कंबल अपना ले आना। इन लोगों के साथ सोना है और अपने खाने पीने का इंतज़ाम तुमने अपने पैसों से करोगे।
गोदाम का मालिक उसे देखते हुए बताने लगा। गोदाम बहुत बड़ा था और यहाँ काम करने वाले लोग भी बेशुमार थे, लेकिन मालिक हद दर्जा कंजूस। वो जो सौ रुपये उसे दिहाड़ी के तौर पर देने वाला था, उससे तो खाने पीने के खर्च पूरे करना मुश्किल था। और ये जगह भी अजीब गंदी सी थी, वो यहाँ रूह नूर को नहीं रख सकता था। अजीब किस्म के नशाई लोग रहते थे। वो रूह नूर को एक मुसीबत से निकाल कर दूसरी मुसीबत में नहीं डाल सकता था, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था बस सौ रुपये का क्या करेगा। सौ रुपये के साथ उसका गुजारा तकरीबन नामुमकिन था और रूह नूर का खर्चा सौ रुपये में नहीं उठा सकता था। इंस्पेक्टर ने उसे जो पैसे दिए थे वो तो सर्दी से बचने के लिए कंबल और बिस्तर आना था। उससे सोच लिया था वो इस काम के अलावा और कोई काम भी करेगा और साथ ही कोई अच्छा सा और काम ढूंढ लेगा जिससे उसका गुजारा हो जाए और अपनी बहन को अपने पास रख सके।
सारा दिन गधों की तरह काम करवाता है और देता क्या है? ये एक सुर्ख नोट। इससे कहाँ गुजारा होता है, कहाँ घर चलता है। मैं ये नौकरी छोड़कर कहीं और जा रहा हूँ, क्योंकि इस सौ रुपये से तो मेरे बच्चे का दूध मुश्किल से आता है। आगे जाकर मेरे लिए और भी बड़ा मसला बन जाएगा।
उसके साथ हम कलाम करने वाले दूसरे आदमी ने काफ़ी ऊंची आवाज़ में जैसे ऐलान किया था। यह हकीकत थी कि उनका मालिक गधे की तरह सारा दिन उनसे काम करवाना था और बदले में सिर्फ एक नोट पकड़ा देता था और अब तो दोपहर का खाना मुश्किल से आता था। उसे यहाँ काम करते हुए दो महीने गुजर चुके थे। उसने एक छुट्टी भी नहीं की थी। मुश्किल से उसके पास तेरह सौ रुपये जमा हुए थे। दिन रात ईमानदारी से काम करने के बावजूद भी अपनी बहन को अपने पास नहीं ला पाया था। दो तीन दिन उसने एक्स्ट्रा काम किया था, जिस पर उसके मालिक ने खुश होकर उसे एक फूटी कौड़ी भी नहीं दी थी। हाँ, लेकिन अगले दिन कम काम करने पर उसे अच्छी खासी फेंटी लगाई थी। उसने सोच लिया था अब वो कुछ और करेगा, लेकिन वो क्या करेगा उसे समझ नहीं आ रहा था। उसे रूह नूर को अपने पास लाना था, लेकिन उसके पास कोई रास्ता नहीं था।
सुन, मेरा एक काम कर, ये पार्सल तू स्कूल के अंदर पहुंचाने में मदद कर, मैं इसके बदले में तुझे पैसे दे दूंगा।
रूह नूर को अपने पास लाने के लिए वो अपने दोपहर के खाने के लिए किसी चने की रेहड़ी से चने लाकर खाने आया था। जब एक आदमी ने चने वाले को सरगोशी नुमा आवाज़ में कहा,
अबे ओए, दिमाग ख़राब हो गया है तेरा, मुझे स्कूल के अंदर नहीं जाने देते।
रेहड़ी वाले ने बहुत कम आवाज़ में जवाब दिया।
अबे समझने की कोशिश कर, बोल रहा हूँ ना, जितने पैसे मांगेगा उतने दूंगा। ये दस हज़ार एडवांस रख ले।
वो नोटों की गड्डी निकालते हुए कहने लगा।
नहीं, मैंने नहीं जाना, चल हट, निकल यहाँ से, ज़रूर तो कोई पंगे वाला काम करने वाला है।
रेहड़ी वाला उसे धक्का देते हुए बोला तो वो उसे सिकुड़ता आगे बढ़ गया, जबकि Daruk कुछ सोचते हुए उस लड़के के पीछे दूसरी गली की तरफ में आ गया।
मेरा पीछा कर रहा है तू?
वो उसे हर तरफ गली में ढूंढता रहा। जब उसे पीछे से आवाज़ आई, उससे मुड़कर देखा ये वही लड़का था।
नहीं, मैं तो जा रहा था।
वो बिना घबराए आगे जाने लगा, जबकि वो लड़का आहिस्ता आहिस्ता उसके साथ ही चलने लगा।
झूठ मत बोल, तू मेरा पीछा कर रहा है, तुझे पैसों की ज़रूरत है, है ना?
मेरा काम कर दे, दस हज़ार ले काम के बाद और पैसे भी दे दूँगा।
वो नोटों की गड्डी निकालता उसके सामने करते हुए बोला।
काम क्या है?
Daruk ने पूछा।
ये पार्सल स्कूल के अंदर लेकर जाना है।
उससे एक चौपर उसके सामने किया।
पागल समझा हुआ है क्या? इसमें सफ़ेद पाउडर होगा।
उससे अपना पहला तजुर्बा याद आ गया।
नहीं, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इसमें पटाखा बम है।
लड़का पार्सल उसके हवाले कर चुका था। पार्सल काफ़ी बड़ा था, उसमें कोई बहुत भारी लोहे की चीज़ थी।
तू इसे स्कूल के अंदर लेकर जा, पानी के कूलर के पास एक लड़का खड़ा होगा, ये तो उसके हवाले करना है, बस काम खत्म।
वो पार्सल उसके हवाले करता हुआ वहाँ से निकल गया, जबकि Daruk हाथ में मौजूद रकम को देख रहा था जो उसके लिए बहुत सारी आसानियाँ ला सकती थी। उसे एक मिनट से भी कम वक्त लगा था फैसला करने में। काम हो जाने के बाद वो उसे और पैसे देता, जिसके बाद वो रूह नूर को अपने पास ला सकता था, उसे एक महफूज छत दे सकता था, उसे हमेशा अपने पास रख सकता था। लड़की के कहने के मुताबिक उससे पार्सल छुपाया और स्कूल के अंदर दाखिल हो गया। कूलर के पास एक लड़का खड़ा था, उससे पार्सल उसके हवाले किया, लेकिन उसके वहमो गुमान में भी ना था कि उस पार्सल में क्या है। झटका तो उसे तब लगा जब उस लड़के ने उसके दिए हुए पार्सल में से एक पिस्तौल निकाली और सामने मौजूद कमरे में प्रिंसिपल पर गोली चला दी और अगले ही लम्हे वो पिस्तौल एक बार फिर से उसके हाथ में देता वहाँ से भागते हुए निकल गया। ये सब कुछ इतने अचानक हुआ था कि उसे कुछ भी समझ ना आया। तेरह साल बाद। देखो परी से, तुम बीमार हो और तुम्हारा इलाज पाकिस्तान में हरगिज़ नहीं है। तुम्हें इलाज के लिए बाहर के किसी मुल्क में जाना होगा और वहाँ इलाज के लिए जो रकम लगती है उसे रुपए नहीं डॉलर्स या पाउंड्स कहते हैं। अब तुम बताओ, एक यतीम लड़की के लिए कौन इतनी बड़ी रकम देगा? और अब तो तुम अठारह साल की हो चुकी हो, ये यतीम खाना अब मज़ीद तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं उठा सकता। सर ने भी जवाब दे दिया है। उनका कहना है कि जो लड़कियां अठारह साल की हो चुकी हैं अब से अपनी जिम्मेदारी को खुद उठाएंगी और यही असूल यहाँ अरसे से रहा है। अठारह साल की हर लड़की को यहाँ से भेज दिया जाता है, वो अपनी आगे की जिम्मेदारी खुद उठाती है। लेकिन तुम तीन महीने ऊपर होने के बावजूद भी यहाँ से नहीं जा रही। अब तुम ही बताओ, ये यतीम खाना भी तुम्हारी जिम्मेदारी कब तक उठाए? तुम्हारी बीमारी को देखते हुए सब तुम पर तरस खाते हैं, लेकिन तुम्हारी बीमारी का इलाज यहाँ पर नहीं है और तुम्हें ये बात समझनी पड़ेगी। मैं कहाँ जाऊँ फिर सबा, मेरा कौन है इस दुनिया में? जानती हूँ मेरा इलाज नहीं है पाकिस्तान में, लेकिन अल्लाह ने मुझे अमीर लोगों वाली बीमारी लगा दी है, तो मैं क्या करूँ? क्या अल्लाह जी बंदे की औकात देखकर बीमारी लगाया करें। मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि वो सामने की रेहड़ी से गोलगप्पे खा सकूँ, और आपने मुझे दे दी है इतनी बड़ी बीमारी जिसका नाम याद करते हुए भी बंदे को साल गुजर जाए। वो बेजारी से मुंह बनाती छत की दीवार के साथ टेक लगाकर लेट गई। उसे अपनी ज़िंदगी से बहुत गिले थे। जब से पैदा हुई थी अपने आप को इस यतीम खाने में ही पाया था। माँ बाप कौन थे कौन नहीं वो नहीं जानती थी। पता नहीं किसी की नाजायज़ औलाद थी या फिर जायज़ माँ बाप जिंदा थे या मर चुके थे। उसे यहाँ छोड़कर कौन गया, उसका असल नाम क्या था, बस इतना ही पता था कि वो किसी को कचरे के ढेर से मिली थी। किसी ने तरस खाकर उसे इस यतीम खाने में छोड़ दिया।
एक साल पहले उससे पता चला उससे एक बीमारी है जिसमें उसके जिस्म का सारा खून ख़त्म हो जाता है और बस इतनी ही कहानी थी उसकी ज़िंदगी की। इलाज के पैसे नहीं थे उसके पास। लोग बहुत अमदाद देते थे, लेकिन वो इस यतीम खाने में मौजूद अकेली लड़की नहीं थी जो अमदाद में आई सारी रकम उसकी ज़ात पर खर्च की जाती। और बहुत सारे मासूम लोगों की उम्मीद थी जिस पर उसका कोई हक नहीं था। ये यतीम खाना पिछले अठारह साल से उसे पाल रहा था और बस अब वक्त ख़त्म हो चुका था। उसे अपनी ज़िंदगी से मोहब्बत थी, वो जीना चाहती थी, दुनिया देखना चाहती थी, लेकिन उसे उसकी बीमारी कुछ भी करने की इजाज़त नहीं देती थी। उसके जिस्म में मौजूद खून की शदीद कमी उसकी हड्डियाँ तक निचोड़ लेता था। वो पैदल दस मिनट भी सफ़र नहीं कर सकती थी। खड़े खड़े गिर कर बेहोश हो जाना, बैठे बैठे कांपना शुरू कर देना। उसकी बीमारी ने उससे खुलकर सांस लेने की इजाज़त भी छीन ली थी, लेकिन वो अपनी बीमारी से लड़ना चाहती थी। लेकिन वो ये भी जानती थी कि अगर वो कहीं पर भी अकेली गई तो एक दिन भी ज़िंदा नहीं रह पाएगी। उसे हर वक्त अपनी सहेली सबा की ज़रूरत थी, लेकिन वो ये भी समझ सकती थी कि सबा की भी एक ज़िंदगी है। वो यतीम खाना छोड़ चुकी थी। आजकल वो एक छोटे से स्कूल में जॉब कर रही थी और अब एक हॉस्टल में रहती थी। उसके स्कूल में मौजूद एक टीचर उससे शादी में दिलचस्पी दिखा रहा था। उसकी सहेली की ज़िंदगी आसान होने जा रही थी और वो अपनी वजह से उसकी ज़िंदगी में किसी भी किस्म की कोई मुश्किल नहीं लाना चाहती थी। यही वजह थी कि आजकल वो अपनी सेहत से लड़ते हुए मुख्तलिफ़ जॉब्स के इंटरव्यूज़ के लिए जा रही थी, जो उसके लिए बेहद मुश्किल था। लेकिन उससे फ़ैसला किया था कि वो अपनी बीमारी से हारेगी नहीं, बल्कि लड़ेगी और जीतेगी और वो वो अपनी ज़िंदगी भरपूर तरीके से जीना चाहती थी। डॉक्टर्स का कहना था कि उसके अंदर मौजूद जीने की ख्वाहिश ही उसे उठकर चलने में मदद देती है, वरना उसकी बीमारी तो उसकी आखिरी सांस भी छीन देना चाहती है। उसकी ज़िंदगी आसान हो सकती थी अगर उसका इलाज मुमकिन हो जाता, लेकिन कौन उसे बाहर मुल्क लेकर जाता और कौन उस पर अपने डॉलर लगाता। अपनी किस्मत पर पहले से उसे तरस आता था, लेकिन अब उसे हंसी आती थी। वो थोड़ी सी ही चली थी कि उसकी हिम्मत जवाब दे गई। इंटरव्यू में क्या बनने वाला था उसे नहीं पता था, बस अपनी हिम्मत के मुताबिक वो जवाब दे आई थी और इस वक्त बस स्टैंड पर बैठी बस के आने का इंतज़ार कर रही थी। कड़कती धूप ने गर्मी में उसकी हालत ख़राब कर रखी थी। वो जैसे तैसे करके बस स्टैंड पर पहुंची और वहाँ मौजूद डेस्क पर बैठ गई। इतनी ज़्यादा धूप में तो शायद ही कोई बस का सफ़र करता होगा या यहाँ बैठकर बस का इंतज़ार करता होगा। उसे एहसास भी ना हुआ कि कब उसी डेस्क पर बैठे बैठे उसकी आंखें बंद हो गईं और वो होशो हवास की दुनिया से बेगाना हो गई।
मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, इसे किसी दूसरे मुल्क भेजकर इसका इलाज करवाएं। अगर आप लोग इसका इलाज नहीं करवा सकते तो बार बार इसे यहाँ इस अस्पताल में मत लाएं। मैं आपको साफ अल्फाज में बता चुका हूँ, इसकी बीमारी का इलाज पूरे पाकिस्तान में नहीं है, तो भला इस अस्पताल में कहाँ से आएगा जो अमदाद पर चलता है। यहाँ की तो आई भी दो नंबर की होती है और आप हर तीसरे दिन इस लड़की को यहाँ उठाकर हम डॉक्टर्स को शर्मिंदा करते हैं।
इस लड़की का इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। अगर आप लोग इसकी जान बचाना चाहते हैं तो आप लोग थोड़ी हिम्मत करें और अमदाद इकट्ठी करें। मैं आपको एक और बात बता दूं, इस लड़की की कंडीशन दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। इंसानी जिस्म किसी दूसरे की रगों में बहने वाला खून भी एक हद तक बर्दाश्त करता है। अब इस लड़की के स्टेम सेल्स भी आहिस्ता आहिस्ता काम करना छोड़ रहे हैं। इसका जिस्म किसी दूसरे इंसान का खून कबूल नहीं कर रहा और अब ओ नेगेटिव खून दस्तयाब भी नहीं है यहाँ, और कोई खून इसे लग भी नहीं सकता। इस तरह से ये लड़की जल्दी अपनी जान से हाथ धो बैठेगी। यह इलाज इसके लिए मज़ीद ख़तरनाक साबित हो सकता है। जिस तरह से मैं हर दफ़ा इसका खून बदलता हूँ, ये आगे जाकर इसके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। अगर आप लोग इसकी जान बचाना चाहते हैं तो आपको इसे यहाँ से भेजना होगा, क्योंकि मैं इसकी बीमारी को समझने से कासिर हूँ। इस लड़की की जान बचाने के लिए आपको ये कदम उठाना होगा, वरना अगर इसकी यही हालत रही तो ये छः माह तक भी ज़िंदा नहीं रहेगी।
डॉक्टर ने तफसील से बताया। खान चाचा बहुत परेशान हो गए थे। उनके यतीम खाने में किसी को इस तरह की कोई बीमारी नहीं थी। उन्हें याद था अठारह साल पहले कोई इस मासूम सी बच्ची को कचरे के ढेर में फेंक गया था और वो उसे उठा कर ले आए थे। उसे यहाँ रख कर पाला। यहाँ उसके साथ और भी बहुत सारे बच्चे थे। उनकी बीवी बांझ थी। शादी कई कई साल गुजर जाने के बाद भी जब उन्हें कोई औलाद ना हुई तो ख़ानदान वालों ने उन्हें ताने देना शुरू कर दिया कि उनके घर में कोई औलाद नहीं, कोई नहीं है जो उनको माँ कहकर पुकारे। वो इन सब बातों को बर्दाश्त करके शोहर के सामने रोती। खान साहब ने उन सब लोगों के तानों से तंग आकर अल्लाह की रज़ा के लिए उन बच्चों को पालना शुरू किया जिनके पास माँ बाप कहने के लिए वालिदैन नहीं थे। ये छोटा सा सफ़र उन्होंने अकेले शुरू किया था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोग उनके नेक काम को देखते हुए उनकी इमदाद करने लगे, जो उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हुई थी। आज उनके यतीम खाने में तेरह बच्चियाँ और दो बच्चे रहते थे। वो ये काम पिछले पैंतालीस साल से कर रहे थे। इस सफ़र में चंद साल पहले ही उनकी अजीज़ और जान बीवी उनका साथ छोड़कर चली गई। अब तो उनकी सांस भी आहिस्ता आहिस्ता साथ छोड़ रही थी। उन्होंने अपने यतीम खाने के कुछ उसूल बनाए थे, जैसे अठारह साल के होते ही ये बच्चे अपनी ज़िम्मेदारी खुद उठाएंगे, ताकि उन्हें एहसास हो कि इंसान का सवाए अपने और दूसरा कोई नहीं होता। उन्होंने उन बच्चों को बहुत मेहनत से पाला था, लेकिन पैंतालीस साल के इस लंबे सफ़र में किसी को भी बीमारी ना हुई थी जो परीसे को थी। उन्हें समझ नहीं आ रहा था वो परीसे का इलाज किस तरह से कराएं। इलाज दूसरे मुल्क में मुमकिन था तो उस हिसाब से उसके इलाज में बहुत ज़्यादा रकम खर्च होनी थी। उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे। ये तो अल्लाह का एहसान था और उनके छोटे बच्चों की दुआएं जो उन्हें खाने पीने के लिए राशन मिल जाता था। वो परीसे का इलाज कहाँ से करवाते? परीसे की बीमारी देखते हुए उसके अठारह साल के हो जाने के तीन माह बाद भी वहीं उनके पास रह रही थी। वो उसकी बीमारी को लेकर बहुत परेशान थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था वो ऐसा क्या करें कि उनकी बच्ची ठीक हो जाए। ये मंज़र मिस्र के बहुत मशहूर कसीनो का था। सामने स्टेज पर बड़ी तादाद में खूबसूरत हसीनाएं आधा बरना होकर अपने काम में मगन थीं।
वो यहाँ मौजूद तमाम मर्दों की नज़रें खुद पर मरकूज़ किए हुए थी। ये उनका रोज़ का काम था। यहाँ पर हर रोज़ बहुत बड़ी तादाद में मर्द हजरात का मेला लगता था। ये कसीनो जुआ, शराब और ऐसी हसीनाओं के हुस्न की वजह से मशहूर था। यहाँ आए दिन हसीन से हसीन लड़की लाई जाती थी जो उन मर्दों का दिल बहलाकर बड़ी रकम वसूल करती। इस वक्त इस कसीनो में टोटल बीस टेबल लगे हुए थे। वो दाएं तरफ से आठ नंबर वाले टेबल पर बैठा अपने हाथ में कार्ड्स लिए गहरी सोच में मसरूफ़ था।
किस सोच में मसरूफ़ हो? मुझसे जीतना आसान नहीं। अपने कार्ड सामने कर दो, मैं जानता हूँ तुम मुझसे हार चुके हो।
सामने बैठा मिस्री तकब्बुर से उसे देखते हुए बोला। उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी। जीत का नशा उसकी आंखों से झलक रहा था। Daruk ने निगाह उठाकर उसकी तरफ देखा और कार्ड्स टेबल पर फेंक दिए।
ज़रूरी नहीं कि हर बार तुम्हारी सोच ठीक हो। इस बार मैं नहीं, तुम हारोगे। तुम्हें हराना इतना मुश्किल भी नहीं था। खैर, तुम्हें मैंने नहीं, तुम्हारे गरूर ने हराया। तुमने बेईमानी की है।
वो अपनी ज़ुबान में यकीन से बोला।
साबित करो।
वो रकम बैग में डालते हुए एक नज़र उसकी तरफ देखते हुए उसी की ज़ुबान में बोला,
तुम ऐसे नहीं जा सकते। ये मेरी रकम है, ये सारे पैसे मेरे हैं। तुमने बेईमानी की है।
वो चिल्लाया।
बेईमानी मैं नहीं, तुम कर रहे थे। मैं कभी किसी के साथ बेईमानी नहीं करता और जो मेरे साथ बेईमानी करने की कोशिश करता है उसके साथ उसी तरीके से खेलता हूँ। एक ताश के पत्तों में पांच बादशाह नहीं हो सकते। अगर चार बादशाह तुम्हारे हाथ में थे तो बताओ ये तीन मेरे पास कैसे आए? तुमने मुझे धोखेबाजी से चार बादशाह दिखाए तो मैंने तुम्हें अपनी होशियारी से चार यक्के दिखा दिए। इस खेल में बेईमानी तुमने की है और मेरे पास इसका सबूत भी है। तुम्हारे पीछे जो लड़की बैठी है उसके पास तुम्हारी बेईमानी की पूरी वीडियो है जो इस कसीनो के मालिक के पास पहुंच जाएगी तो वो तुम्हें गोली मारने में एक सेकंड नहीं लगाएगा। अब फैसला तुमने करना है, कसीनो के मालिक के हाथों मरना चाहते हो या खामोशी से ये रकम मेरे हवाले करते हो। ले जाओ, सारे पैसे ले जाओ, मगर ये वीडियो लीक नहीं होनी चाहिए।
सामने बैठा मिस्री अपने माथे से पसीना साफ करते हुए बोला, अगर ये वीडियो उस कसीनो के मालिक के हाथ चढ़ जाती तो यकीनन उसे चलते हुए अंगारों में फेंक देता।
डार्लिंग, तुम हम पर भरोसा कर सकते हो।
पीछे बैठी लड़की एक अदा से चलती उसके पास आई और उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली, और कुछ ही देर में वो लोग उस कसीनो से बाहर निकल आए थे।
मुझे यकीन नहीं आ रहा वो मिस्री इतना बेवकूफ़ था। एक बार वीडियो दिखाने को ही बोल देता तो उसे पता चल जाता कि हमारे पास कोई वीडियो नहीं है।
खुशी हंसते हुए बोली, बेवकूफ़ आदमी अरसा दराज से इस कसीनो के चक्कर काट रहा है और उसे ये भी नहीं पता कि कसीनो में ना सिर्फ मोबाइल इस्तेमाल करना मना है बल्कि मोबाइल अपने पास रखना भी मना है। उसकी बेवकूफ़ी ने हमें अच्छा खासा फ़ायदा करवा दिया। वो नोटों से भरा हुआ बैग उठाए खुशी से बोली। Daruk जानबूझकर ऐसे लोगों को टारगेट करता था जिनको बेवकूफ़ बनाना आसान होता था। मिस्र के सारे कसीनो ही बहुत ज़्यादा खतरनाक थे। तकरीबन उन सब का ताल्लुक माफिया गैंग से था, लेकिन उन कसीनो में एक बार अगर जुए की लत लग जाए तो फिर छूट नहीं सकती थी। लोग अपनी जान खतरे में डालकर यहाँ आते थे। हर वक्त जान जाने का खतरा सर पर सवार रहता।
लेकिन फिर भी जुए की लत उन्हें यहाँ तक ले आती। उस कसीनो का मालिक एक मिस्री शख्स था, जो उस वक्त कसीनो के अंदर सौ से ज़्यादा लोगों को जान से मार चुका था। हर कोई उससे खौफ खाता था। उसका एक असूल था, वो बेईमानी बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो खुद बेईमानी करता था, ना किसी को करने देता था। उसके कसीनो में बेईमानी करने की इजाज़त किसी को नहीं थी और अगर कोई बेईमानी करते पकड़ा जाता तो वो अपनी जान से हाथ धो बैठता।
ठीक है, इसके तीन हिस्से बनाओ और मेरा हिस्सा मेरे हवाले करो।
Daruk लबों में सिगरेट दबाए आगे आगे चल रहा था, जबकि खुशी और राकेश उसके पीछे पीछे जा रहे थे। हाँ, ताकि तुम फिर से ये सारे पैसे किसी यतीम खाने या किसी अस्पताल में दे दो। मुझे समझ नहीं आता तुम्हें अपनी सारी मेहनत बर्बाद करते इतना सुकून क्यों मिलता है। राकेश उसकी आदत से तंग था। वो जो भी काम करते उसके तीन हिस्से बनाए जाते। वो अपने पास बस उतनी ही रकम रखता था जितनी इस्तेमाल करता था, बाकी वो किसी यतीम खाने या किसी अस्पताल में दे देता। उसे दौलत इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं थी। कुछ साल पहले उससे बहुत सारा पैसा जमा किया था। वो अपनी बहन को अपने पास बुला लेना चाहता था, लेकिन जेल और उसका रिश्ता तो जैसे बचपन का था। इंस्पेक्टर ताहिर जेल को उसका असल घर कहता था। बचपन से लेकर अब तक उसने आधी ज़िंदगी जेल में गुजारी थी और अब हालात ऐसे थे कि साल में छः महीने उसके जेल में ही कटते थे। तेरह साल पहले उस पर प्रिंसिपल की कत्ल का इल्ज़ाम लगा। उस पर यकीन करने वाला सिर्फ इंस्पेक्टर तारिक था और ऐसे जानवरों की तरह मारने वाला इंस्पेक्टर ताहिर। उन दोनों के साथ उसका गहरा रिश्ता था। जल्द ही साबित हो गया था कि उसने कत्ल नहीं किया, जिसके बाद उसे छोड़ दिया गया, लेकिन वो एक बार फिर से असला खरीदने और फ़रोख्त करने के जुर्म में गिरफ़्तार कर लिया गया। जल्द ही वो एक बार फिर से बेगुनाह साबित हो गया। पुलिस की लिस्ट में जैसे उसका नाम लिख दिया गया था, वो जहाँ जाता है ताहिर और तारिक उसके पीछे पीछे आकर उसे गिरफ़्तार कर लेते और फिर तारिक और ताहिर ने उसे अपने मिशन के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। वो उसे जानबूझकर ऐसी जगहों पर भेजते जहाँ कई लोगों के साथ मिलकर वो उनकी इन्फॉर्मेशन तारिक और ताहिर तक पहुँचाता। इन्फॉर्मेशन के बाद वो बहुत सारे लोगों को उसके साथ ही गिरफ़्तार कर लेते ताकि वो किसी की नज़रों में ना आए। दुनिया के सामने एक आवारा लोफर इंसान था, लेकिन तारिक और ताहिर के लिए उसको एक सिपाही था। लेकिन अब वो इस काम से तंग था। छः माह से उससे ताहिर और तारिक से राब्ता ख़त्म कर दिया था, लेकिन वो जानता था वो दो मरते दम तक उसका पीछा नहीं छोड़ेंगे। तीन साल पहले वो एक बहुत बड़े केस से फंस गया था और उससे सब कुछ बहुत अच्छे से हैंडल किया था। उसे तीन साल के लिए दूसरे मुल्क रवाना कर दिया गया। उससे दूसरे मुल्क में भी जाकर अपना काम जारी रखा। उसकी ज़िंदगी का एक ही मकसद था, बहुत सारे पैसे इकट्ठे करना, ताकि वो अपनी बहन को अपने पास रख सके। मगर जब बहुत सारे पैसे जमा कर चुका, तब उससे एक दिन पता चला कि उसकी बहन की शादी हो चुकी है। तंजीम ने उसकी बहन की शादी किसी शेख से करवा कर उसे दुबई भेज दिया। वो दुबई गया था, उससे सारी मालूमात निकाली थी। उसने देखा था उसकी बहन अब कोई छोटी बच्ची नहीं थी, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ चुकी थी। उससे मिलने की कोशिश की थी, लेकिन हिसर उसके रास्ते में आ गया। उसने कहा कि वो तुम्हें जानती तक नहीं है, क्यों एक नामालूम किरदार को उसकी ज़िंदगी में लाना चाहते हो?
अपनी ज़िंदगी जियो, वो अपनी ज़िंदगी में खुश है, उसे रहने दो। केसर ने कहा था कि वो कुछ भी नहीं जानती, यहाँ तक कि उसे अपने बाप की हकीकत भी नहीं पता। वो नहीं जानती कि उसका बाप कितना घटिया और गिरा हुआ इंसान था। सबसे पहले उससे Daruk की माँ की ज़िंदगी बर्बाद की और फिर उस रात उसने नूर को जानवरों की तरह पीटा। rooh को जन्म देते हुए वो ज़िंदगी की बाजी हार गई, लेकिन मरते हुए उससे वादा ले गई कि वो उसका साथ कभी नहीं छोड़ेगा। उसने उसका साथ नहीं छोड़ा था, बस उसकी ज़िंदगी से दूर आ गया था। वो खुश थी, अपनी ज़िंदगी में खुशी से जी रही थी। उसकी ज़िंदगी में किसी Daruk की कोई जगह नहीं थी। उसके सामने इस किरदार की कोई अहमियत नहीं थी। वो कभी उसके सामने नहीं आया, लेकिन वो उससे बेखबर भी नहीं था। वो कभी भी उसके पास नहीं आना चाहता था। वो अलग था, अपनी ज़िंदगी जी रहा था, जिसे जीना तो नहीं कहा जा सकता था। हाँ, शायद अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहा था। बेजार, तन्हा, वो अपने आप को दुनिया में एक फालतू किरदार ही कहता था। उसे किसी से कोई मतलब ना था, वो किसी से मोहब्बत नहीं करता था। मोहब्बत का जज्बा उसके दिल में कभी किसी के लिए जागा ही नहीं था। एहसास का रिश्ता rooh के साथ था। वो जानता था वो मोहब्बत के काबिल नहीं है। जिसका बाप उसे अपना नाम न दे सका, वो भला मोहब्बत के काबिल कहाँ था। वो एक तोफ़ाइफ का बेटा था, कय्यूमुल खलील की नाजायज़ औलाद था, जिससे मरते दम तक उसे अपना नाम नहीं दिया था, मगर फिर भी नूर उसे उसके पूरे नाम से बुलाती थी। वो उसे दरकुशम कय्यूम खलील कहकर पुकारती थी। उसकी ज़िंदगी में अगर कोई अच्छा इंसान आया था तो वो नूर थी, जिससे शायद उसका दिल का रिश्ता था, जिससे शायद वो मोहब्बत करता था। लेकिन ये भी हकीकत थी कि वो जिससे भी मोहब्बत करता था वो उससे दूर हो जाता था। अब तो उससे मोहब्बत करना ही छोड़ दी थी।
ऐसे कैसे ज़रूरत नहीं है, मैं जल्द ही तुम्हारे लिए पैसों का इंतज़ाम कर लूँगा बेटा। तुम्हारी ज़िंदगी का सवाल है। तुम्हारा इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। मैंने कुछ लोगों से बात की है, अगर अल्लाह ने चाहा तो कोई ना कोई वसीला बन जाएगा।
खान बाबा ने एक उम्मीद से कहा, खान बाबा मेरे लिए क्यों धक्के खा रहे हैं इस उम्र में? अगर मेरे नसीब में ज़िंदगी हुई तो खुद मिल जाएगी। कोई ज़रूरत नहीं है मेरे लिए किसी के सामने हाथ जोड़ने की। आपने जो मेरे लिए किया है वही बहुत है। यही एहसान नहीं चुका सकती आपका कि आपने कचरे के ढेर से उठाई हुई लड़की को अपने घर में जगह दी। उसने उन्हें समझाते हुए कहा कि वो नहीं चाहती थी कि उसकी वजह से वो मज़ीद किसी परेशानी का सामना करें, लेकिन वो उसे अपनी बेटी कहते थे, वो उसे मरते हुए नहीं देख सकते थे।
बीस लड़कियाँ चाहिए, इस एतवार तक मुँह मांगी रकम मिलेगी। और याद रखना, लड़कियों का आगे पीछे कोई नहीं होना चाहिए। बाद में पुलिस केस हरगिज़ ना बने। ये काम बहुत खुफिया तरीके से करना है। इस काम में किसी भी किस्म की गलती नहीं होनी चाहिए।
वो शख्स urdu में फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। उसे लग रहा था कि यहाँ मौजूद लोग उसकी बात को समझ नहीं सकते, जबकि साथ वाली टेबल पर मौजूद दो लड़के टेबल पर पड़े पाउडर को अपनी नस नस में उतार रहे थे। नशा पूरी तरह सर पर सवार हो चुका था, लेकिन उसके बावजूद भी साथ वाले टेबल पर होने वाली गुफ्तगू का एक एक लफ्ज़ अपने दिमाग में महफूज कर चुके थे। उस आदमी के जाते ही वो सीधे होकर बैठे।
इंस्पेक्टर को फ़ोन करो Daruk, ये तो बहुत लंबा केस है। अगले इतवार तक बीस लड़कियाँ मतलब कि स्मगलिंग की जाने वाली है।
राकेश ने उसे देखते हुए बोला,
तो मैं क्या करूँ? ठेका ले रखा है क्या सबका? मैं किसी को कोई फ़ोन नहीं करने वाला और ना ही उन टके टके की यूनिफॉर्म वालों से कोई बात करने वाला हूँ। साले अपना काम ख़त्म होने के बाद हमें ही उठाकर जेल में डाल देंगे। आज़ादी से जी अपनी ज़िंदगी और ऐश कर। और वैसे भी ये लड़कियाँ घर से भागी हुई हैं, इनकी मंजिल ऐसे कसीनो और कोठे ही होते हैं।
वो इस वक्त पूरी तरह नशे में था, शायद इसीलिए इस तरह की बातें कर रहा था, जबकि राकेश भी इस वक्त पूरी तरह से नशे में था। वो भी अपनी आज़ादी से भरपूर ज़िंदगी छोड़कर जेल में नहीं जाना चाहता था, इसीलिए उसने इस केस को यहीं पर ख़त्म कर दिया। आजकल वो लोग तो दुबई में थे, जबकि उनकी तीसरी पार्टनर खुशी आजकल कहाँ गायब हो गई थी, वो कहाँ थी कहाँ नहीं, दोनों नहीं जानते थे और दोनों कोई ख़ास इंटरेस्ट भी नहीं था। हाँ, लेकिन राकेश को कभी कभार उसकी याद आ जाती थी क्योंकि वो उसकी सगी छोटी बहन थी, जबकि Daruk को उसके होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। लेकिन खुशी को उससे फ़र्क पड़ता था क्योंकि वो उससे प्यार करती थी, वो उससे शादी करना चाहती थी, यहाँ तक कि वो उसके लिए किसी भी हद तक जा सकती थी। लेकिन Daruk उन सब चीज़ों से बहुत दूर था जिससे खुद से मोहब्बत नहीं थी। वो खुशी से क्या हाँक करता। Daruk, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। तुम्हें पता है वहाँ मैंने तुम्हारे बगैर कितना मुश्किल वक्त गुजारा है। जब भी तुम्हारी याद आई तो मैंने फ़ोन करने की कोशिश की और तुम भी एक दफ़ा भी मेरा फ़ोन नहीं उठाया। मैं तुमसे बात कर रही हूँ Daruk, और तुम्हारा ध्यान पता नहीं कहाँ है। एक बार तो मेरी तरफ देखो। खुशी उसे देखते हुए जैसे मिन्नत कर रही थी, लेकिन Daruk उसकी तरफ आंख उठाकर नहीं देख रहा था। खुशी तीन माह बाद उसके साथ बाहर आई थी। वो आज ही वापस आई थी और उससे आधा घंटा मांगा था जो वो Daruk के साथ गुजारना चाहती थी। पता नहीं इस वक्त वो कौन से मूड में था कि उसे आधा घंटा दे दिया और अब उसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपनी घड़ी पर था और अब इस आधे घंटे के मुकम्मल होने का बेचैनी से इंतज़ार कर रहा था क्योंकि वो यहाँ बैठे बैठे बहुत बेजार हो चुका था। खुशी पता नहीं उससे कौन कौन सी बातें कर रही थी, लेकिन उसके चेहरे से ही वो इस बात का अंदाज़ा लगा चुकी थी कि उसकी फजूल बातों में उसे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं। तुम जानते हो यहाँ आते हुए मैंने किसे देखा? वो उसे देखते हुए एक्साइटेड होकर बताने लगी।
जानता हूँ, दोपहर में तुम जिस मार्केट में गई थी वहीं पर रूही शॉपिंग कर रही थी, लेकिन तुम उससे मिल नहीं पाई।
इतनी देर में वो पहली बार बोला था। तुम्हें कैसे पता? वो हैरान हो गई।
मुझे उसके बारे में सब कुछ पता होता है, तुम अपने काम से काम रखो।
उसने एक बार फिर से घड़ी को देखा। वैसे उसका बेटा बहुत प्यारा है, वो उससे बातें करते हुए पता नहीं क्या क्या कह रही थी। और तुम्हारा कुत्ता भी, मेरा मतलब है सूबी, उसी के साथ था। डेविल को तो मैंने नहीं देखा, लेकिन यकीनन वो भी उसी के साथ रहा होगा। वो उसे कहीं भी अकेले जाने कहाँ देता है। वो अपनी धुन में बोले जा रही थी कि वो उठकर खड़ा हो गया। वक्त पूरा हो चुका था। वो जाने के लिए पलटा, लेकिन कुछ सोचकर वापस उसकी तरफ आया और दोनों हाथ मेज़ पर रखते हुए उसकी आंखों में झांका।
एक बात कान खोल कर सुन लो खुशी, मेरा उससे कोई वास्ता नहीं है। तुम अपने दिल से ये बात निकाल दो कि अगर तुम रूही के करीब हो जाओगी तो मैं तुमसे मोहब्बत कर बैठूंगा। ऐसा कभी मुमकिन नहीं है। वो लड़की मेरे लिए अहम है, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि मुझे अपनी तरफ मुतवज्जा करने के लिए तुम एक बार फिर से उसके करीब जाओ। पहले ही वो बहुत नुकसान उठा चुकी है। तुम मुझे अपनी तरफ रागिब नहीं कर सकती और ना ही तुम्हारे किसी अमल से खुश होकर मैं तुम्हारी तरफ अट्रैक्ट हूँगा। मेरी बहन से दूर रहो। अगर तुम्हें ये लगता है कि उसके कहने पर मैं तुमसे शादी के बारे में सोचूंगा तो ऐसा मुमकिन नहीं है। तुमने पहले भी मुझे अपनी तरफ मुतवज्जा करने के लिए रूही का इस्तेमाल करने की कोशिश की, तब मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, लेकिन हर बार माफ़ नहीं करूँगा। याद रखना, मेरे लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद करना बंद करो, आगे बढ़ो। मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है।
वो सफाकी से कहता पीछे हटा और लंबे लंबे ढाक भरता रेस्टोरेंट से बाहर निकल गया। खुशी एक लंबी सांस ली। तुम्हें मेरा होना पड़ेगा दरकुशम कयूम खलील, क्योंकि तुम मेरे हो। और जहाँ तक बात है तुम्हारी बहन की, तो दोस्त तो वो मेरी तभी बन गई थी जब स्विट्ज़रलैंड में उसकी मुझसे मुलाकात हुई थी। और जहाँ तक उसको इस्तेमाल करने की बात है तो मेरी जान, मोहब्बत और जंग में सब जायज़ है।